आखिर कार बिग बॉस सीजन 16 के घर से अंकित गुपता जो एलिमिनेट हुए है वो अभी तक अपने घर क्यों नहीं पहुँचे जी हाँ आपको बता दें कि अंकित गुपता जब से बिग बॉस के घर से एलिमिनेट हुए है ना तो उनका कोई बड़ा इंटरव्यू सामने है और ना ही वो अपने घर पहुँचे हैं ऐसे में मेकर्स ने अंकित गुपता के साथ ऐसा क्या कर दिया है कि वो अभी तक कहीं भी दिखाई नहीं दे रहें जी हाँ आपको बता दें कि अंकित गुपता से एलिमिनेशन को लेकर एक लेटेस्ट बड़ी खबर लेकर हम ऐसी खबर जिसे सुनने के बाद आपके होश उड़ने वाले हैं कि मेकर्स ने आखिरकार अंकित के साथ ऐसा क्यूं किया ऐसी कौन सी बड़ी वज़ा गई थी कि मेकर्स को अंकित के साथ इतना बड़ा ख़दम उठाना पड़ा आखिर क्या कर दिया है मेकर्स ने अंकित के काफी खबरे आ रहे थी कि अंकित घर से बाहर नहीं हुए हैं। पीछे की सबसे बड़ी वजा घर के कंटेस्टन्स हैं पूरी की पूरी मंडिली ने अंकित के खिलाफ वोटिंग की और अंकित फस गे और घर से उन्हें बेगर होना पड़ा लेकिन आपको बतादेएं की बड़ी खबर यह है की खबरों की माने तो अंकित अभी तक घर से बेगर तो हुए है लेकिन बिग बॉस के मेकर्स ने अभी उन्हें घर से बाहर नहीं भेजा है बड़े बड़े मीडिया रिपोर्स अब ये लिख रहे हैं कि अंकित गुपता को सीक्रेट रूम में बेज दिया गया है जी हाँ आपको बता देंगे सीक्रेट रूम का बिग बॉस घर के अंदर अब खेल शुरू हो गया है खबरों की माने तो अंकित गर से निकल कर सीधा सीधा सीक्रेट रूम में पहुँच गये हैं जहां से वो आप पूरा खेल देखेंगे लेकिन इसके पीछे हम आपको बता दें कि अभी तक इसकी पूरी कन्फरम निउस नहीं आई है अगर मेकर्ज अंकित गुपता को सीक्रेट रूम में पहुचते हैं तो इसके पीछे की कौन सी बड़ी वज़ा है जबकि अगर सीक्रेट रूम में भेजना ही है तो सीक्रेट रूम में तो शालीन भानोट या सुंबुल टोकरखान या शिव ठाकरे को भेजना चाहिए जिनकी घर के अंदर एक अच्छी तगडी गेम तो हो रही है अंकित गुपता को सीक्रेट रूम में भेज कर मेकर्स का क्या फाइदा होने वाला है जिसकी वज़ा से हम आपको बता दें कि ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता कि अंकित गुपता को सीक्रेट रूम में भेज दिया गया हो और आने वाले कुछ हाफतों में सीक्रेट रूम का खेल शुरू हो सकता है जिसमें कोई और कंटेशन ही सीक्रेट रूम में जाएगा ना कि अंकित गुपता सीक्रेट रूम में गये हैं ऐसे में आप अंकित के अलिमिनेशन को लेकर क्या कहना चाते हैं हमें कमेंट करें और बिग बॉस से जुड़ी हर एक लेटस न्यूज के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें